Hello Kids, Open Your Maths Book, Page No. 61, Our Today's Topic is Multiplication. Firstly, What is Multiplication? Multiplication is a short way of adding equal numbers repeatedly. Multiplication एक छोटा मैथड है, उसका नमबरों का जोड करने का जो की equal number हो. मतलब अब एक्जामपल देखते हैं, टेक ग्रूप ओफ फोर जार इच, फोर फोर जार हमने थी टाइम लिए है, How many jar are there in all? अब हमें पता है, टोटल jar कितने हैं, हम प्लस करके बता देते हैं, लेकिन प्लस करने में हमें टाइम लगता है, इस adding का हमारे पास एक शोट तरीका है, वो क्या है? 4 taken 3 time makes 12, अब हमें पता चल गया कि 4 प्लस करने के बाद 12 आया है, लेकिन इस से शोट तरीका हमारे पास क्या है, ये वाला, शोट तरीका, वी राइट अब देखो, हमारे पास क्या थे, 3 time jar थे, और हर jar में, मतलब हर ग्रूप में कित कितने jar थे, 4 तो हम क्या करेंगे, 4 को 3 से multiply कर देंगे, देखो, सेम अंसर आ रहा है, is a multiplication factor, और जो 12 आया है, वो कहा है, multiplication factor है, it means, इन दोनों को multiply करने के बाद, 12 आया, answer, multiplication factor, it means answer, अब देखो, हम खुद से example करते है, look at the pictures and fill the box, अब देखो, 2, 2 mango, in each pair, how many pair are there, 4, 1, 2, 3 and 4, so, और how many mango in each pair, 2, then 2, multiply with 4, आपको पता होगा, 2, 4 जा कर लो, या 4, 2 जा कर लो, सेम अंसर आएगा, 8, next, आप 3 apple in a pair, और how many pair of apples is, 2, then 3 apple, इंटु, means multiply by 2, how many are there, 3, 2 जा या 2, 3 जा, कुछ भी कर लो, 6, next, how many pair are there, is 3, and 4, cake are there, in each pair, pair, then, write 4, and how many pair, 3, 1, 2, and 3, then write 3, then 4, 3 जा कर लो, या 3, 4 जा, अब करो, 4 जा 4, 4, 2 जा 8, 4, 3 जा 12, आपको टेबल तो आती है, ठीक है, मुझे लगता है, आप सबको समझा आ गया होगा, अगर नहीं आया होगा, तो वीडियो को रिपीट ली देखना, या अपने पास से और सम्ट्राइ करना, थैंक यू,